आज मैं बना रही हूं टिंडे और आलू की सब्जी वो भी बीना प्याज लसन अदर रखे और यह सब्जी सुखी बना रही हूं खाने में बहुत टेस्टी लगती है तो मैंने आधा किलो टिंडे लिये थे जिसे मैंने दोग करके छील करके इस तरह से चोटे-चोटे के यह ने दो बड़ा क्रटा संक्वश और मेंद्जी चामज रखे लोल करने मैं देल ग्रम हो चुका तो मैं इसमें कटा रही हूं एक चंबरा शा फी न तो अब मैं इसमें डाल दूँगी, कटा हुआ, तिंडा और ठालू, और निक्स करेंगे, तो मैं सब्जी में नमक डाल दूँगी, यहाँ पर मैंने एक चम सेधा नमक लिया हुआ है, नमक को सारी चीज़े, मसालो को बढ़िया मिक्स कर लेंगे, और बहुत एची खुशबू आरी, यह मसाला बहुत एच्छी तरीके से भून चुका है, और यह बहुत ही तेस्की सब्जी लगती है, ऐसा नहीं कि इसमें लगता नहीं है, प्यास नहीं है, अग्रत नहीं है, और मैं इसमें कमाटर भी सुखी सब्जी बना रही हूँ, धीमी आज से भूनते हुए हम सब्जी को पकाएंगे, और जल्दी से बन भी जाती है, तो आलू और तिंडे बढ़िया भूनते हुए पक जाते हैं, बस हमें थोड़ी थोड़ी देर में चेक करना होता है, और धख करके पकाएंगे, तो र अध़ी देख करते हैं, यह देखिए अपना ही पानी इसमें छूटा हुआ, तो इसी पानी में सब्जी हराम से पक जाती है, आलू और तिंडे बढ़िया पक जाएंगे, बस हमें थोड़ थोड़ देर में इस तरह से मिक्स करते रहना होगा, और धख कर पकाते रहना होगा तो यह देखिए अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है मैंने और फिर से हम धख देंगे और गयास की आज बिल्कुल धीमी रखेंगे दो से तीन मिनिट वाद फिर से चेक करनेंगे लगबग 8-10 मिनिट हो चुके हैं और हमारी तिंडे और आलू की सूखी सब्जी बन चुकी है और आप देख सकते हूं कि पहले इसमें पानी शूटा था अब यह पूरी तरह से सूख चुकी है और ओइल दिखने लगा इसका मतलब है सब्जी अच्छी तरह से पक चुकी है ब बहुत ही बड़िया रेसेपी है तो यह दिखे गर्म गर्म तिंडे और आलू की सूखी सब्जी मन के तयार है तो आप कमेंट करके जरूर बताएगा कि बीना प्यास लसुन के आपको यह तिंडे की सब्जी की रेसेपी कैसी लगी